तो इतने सारे बुक्स हमारे मार्केट में हैं ग्लास 10 मैथेमेटिक्स के लिए ठीके मेरे पास खुद इतने सारे बुक्स है मैं तो इतने सारे में कवर नी कर बारो टेबल पे नहीं आ रहा था मैंने उन बुक्स को प्रिफर किया जो लोगों के पास रहते हैं और भी मेरे राइटर्ट की बुक्स है लेकिन मैंने उनको इंक्लिउड नहीं किया है ज़्यदादर जो बुक्स बच्चे प्रिफर वेरते वो सब में लेकी आया हूँ ठीके मैं एक एक करके बात करूँगा औ एक जो रिजल्ट है वो भी मैं बताऊंगा वो तभी सब्सक्राइब और हर एक बुक की अपनी इंपॉर्टन्स होती है और आपको कौन सी बुक पढ़नी चाहिए आपके अकॉर्डिंग वो भी मैं बताते चलूआ ठीक है सबसे पहले एक बुक करगे बात करेंगे सबसे पहल स्टंडर्ड अगर आपके पास बेसिक है तो बस आपको सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपको ncrt पढ़नी चाहिए औल्ली ncrt आपका पूरा पेपर आपके ncrt से ऊप्झेद काहीं हुर। कोई दूसरा क fled happens होगा और अगर आपके पास स्टैंडर्ड है ठीक है तो ncr साथ साथ अरियंत या किसी भी दूसरी पब्लिकेस्टिन की एंसे टेग्जेंपलर राती इसको गर लो बस ये दो बुक आपका पेपर में कहीं से भी कोशिन आ जाया है आप आराम से कर लेंगे आराम से कर लेंगे और एंसे टी बुक की प्राइस अराउंड वन सिक्ष्टी र आपको बहुत फाइदा मिलेगा क्योंकि इस पे जो कोशिन का लेवल है वो सेट किया हुआ है और बड़े शांदा शांदा कोशिन है ठीक है और मैं आपको चीज़ बताना जाता हूँ मैंने पूरी एंसे आटी करा रखी है एंसे आटी के साथ साथ एंसे एक्जेंपलर ला अब बहुत सारे मार्केट में और बुक भी है उनकी बात कर लेते हैं उनको क्यों पढ़ना चाहिए क्यों नहीं पढ़ना चाहिए ठीक है क्या पढ़ना ज़रूरी है वो सब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है तो इसकी बात हम करते हैं में मेरे अकॉर्डिंग ये दो अगरवाल बड़ी शांदार भूक है बहुत थी शांदार भूक है मैंने इसको अच्छे से पढ़ा है चो उसे देखा हैं सो मैंने अब्जर्व किया है कि हर टाइप की कोशिन इसमें और इसमें mcqs भी है multiple choice question अगर आप class 10th में और आपके पास standard mathematics है सो मैं कहूंगा ncrt plus ncrt example का जो combination है वो है आपका RS अगरवाल ठीक है अगर सिर्फ इस बुक को पढ़ लेते हो ना सो आपके question कहीं से भी आजाएं चाया basic में हो चाया standard mathematics में हो एक बुक ही काफी है अगर आप सिर्फ आरसे के बाल कर लेते हूं ठीक है बहुत ही शांदार बुक है और इस बुक की प्राइस आपको साड़े पान्सों से लेकर 600 रुपे तक की बढ़ेगी है इकलोधी बुक और ये साइधा 1000 पेजस का है यह ठीक है इसमें आरश अग्रवाल से भी ज़्यादा कोश्यन है और एक्जेम्पल्स भी और एक्सरसाइज भी भी है ठीक है और इसमें भी एमसे की उस है बट अब लास्ट में जो कॉन्क्लूजन है उसको भी जरूर देखना तभी आपको वीडियो का पूरा समझ में आपाएगा इ अगर अगर आपको मैट को और अच्छे से जानना है और आपके पास टाइम है थोड़ा एक्षी जा तरह तरह होते हैं ठीक है प्रेक्टिस करने के लिए यह पु है इसमें बहुत ही जाधा प्रॉब्लम होते हैं बहुत ही जाधा नरद एन्ट रस जाटोंग नंसा अब्लम प्रोबलम भी है इसमें हुट प्रोबलम भी मैंशिन किया जाते हैं हाई-और ठिंकिंग स्किल वाले प्रोबलम ठीक तो यह बहुत ही ज्यादा मोटी भूग है और इसमें बहुत ही ज्यादा टाइम कंजूम होता है ठीक मेरे प्रिफरेंस से अगर आपकी केपिलिटी है अगर आप मेत को ज्यादा चीज़े इंजॉय करते हो तो इस बुक को पड़ो अगर आप मेत के एवरेज स्टुडेंट हो तो ऑल्वेस एंसे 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 एक्जेंप्ल या आरश्यक्रवन पर्षकते हो ठीक है अगर आप मैथ में और जादा जन करें चाहते हो और थोड़ा प्रैक्टिस जादा करना चाहते हो तो प्रैक्टिस के लिए बहुत ही शांदर भूखें ठीक है इसकी प्रैस भी थोड़ी ज्यादा है और इसमें कंटेंट भी मोर जाद और जादा है ठीक है यह बुक पढ़ लेते हो ना इस बुक को सिर्फ इसे बुक को अगर पढ़ लेते हो इसके सारे कुशन कर लेतो एक्सराइस कर लेते हूं सुक्लास 10 का कोई भी कुशन कहीं से भी आजाए आराम से कर लोगे लेकिन यह बहुड़ी मोटी इस पर बहुत सारे प्रॉब्लम में बहुत सारे एक्सराइज है ठीक है तो यह बात हो इसकी उसकी बात अब जब एंड के टाइम पर आ जाएंगा तो मार्केट पर दो फेमस रैटर की आती है तो ऊस्वाल मेरे को जाद अच्छी लेगी इस बाल लेकिते कैसा किसका अच्छा आता है तो सेंपल पर आता है सेंपल पर आपको परचिस करना चाहिए ठीक है कॉन सब्सक्राइब ने जो मार्केट बेसें बढ़ाएंगे तो अब को बतांगा जिरूर कोई सभी खरीदू म तो इन दोनों में से कुई एक जो खरीदना वो आपको बता दूंगा ऐसे प्रप्राब्लम में अपको मैंशन किया जाएंगे इन प्रप्राब्लम में को करने से क्या होता है कि हमारे में एक कॉंफिडेंस डेपलब होता है ठीक है कि हमें इतने टाइम में इतने कुशन हमसे हो पा रहे हैं नहीं हो पा रहे हैं क्या गलति हमें एक्जाम में हो सकती है कि इन चीजों को हमें ध्यान में रखना चाहिए तो पेपर करने का यह फायदा होते हैं यह बुक भी हो गई मैं एक बुक और रिकमेंड करता हूं अगर आपको बहुत शांदार तरीके से प्रेक्टिस करनी है यह आती है CBC की कोशिन बैंक वो स्वाल की ठीक है इसमें लास्ट टेनर की पेपर होते हैं चैप्टर वाइस टॉपि पर्चस कर सकोता हूं अब अब मैं आता हूं इस वीडियो के कंक्रियूजन पर कि आपको कौन सी बुक वाकई में खरीदनी चाहिए अगर मैं बात करूं अगर मैं बात करूं तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपके NCRT पर फोकस करना चाहिए आपकी NCRT ही आपका सब कुछ है अगर पेपर सेट की में बात करूं तो सारा लगबग पेपर NCRT से ही बनता है चाहिए वो बेसिक काउंच और स्टेंडर्ड काउं NCRT बेसिक के लिए इनफ है स्टेंडर्ड वाले NCRT के साथ साथ बस NCRT एक्जैंप्र कर लेना डैट सिट पेपर आपका पूरा इन्हीं में सी बनेगा ठीक है और जादा प्रेक्टिस करने के लिए वो आप पिच आपकी चौईस है कि आपके पास कितना टाइम है आप कितन मैंत को टाइम दे सकते हैं आपके प्रिफरेंस के अगॉर्डिंग आप आड़ी शर्मा या फिर आरस अगरवाल कर सकते हैं बट मैं हमेशा दो बुक के लिए रिकमेंट करता हूं एक NCRT एक NCRT एक NCRT एक्जैंपलर ओल्वेस ठीक है अगर आपके पास थोड़े एक्स्ट गरवाल की ठीक है इसमें जादा हाई लेवल भी नहीं है और मिड लेवल कर अच्छा है हर एक स्टुडेंट को कर सकता है हर एक स्टुडेंट और आड़ी शर्मा को लगाने के लिए आपके पास थोड़ा जादा टाइम चाहिए जादा स्किल होना चाहिए ठीक है को लाइक कर देना डिस्क्रिप्शन में बाकी सारे चीज़ को जो करा रखें उसकी लिंक्स में दे रखें जरूर चेक करें और अगर हमारे चनल पर हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और मेंबर्शिप प्लान को जोईन अप कर सकते हैं बहतर प्रपरेशन के लिए